राधे राधे, भगवान की कृपा से आप सब अच्छे होंगे। आज की वीडियो में मैं आपको एक उपाय बताऊँगी जिसे करने के बाद आपकी आमदन में इजाफा होगा और आपके खर्चों के बाद भी आपका जो धन है वो आपके पास बचा रहेगा। आजकल सारी पेमेंट ऑनलाइन ही होती है, जो सैलरी वगैरह आती है वो भी ऑनलाइन ही आती है। और अगर हम बिजनेस करते हैं तो उसके भी जो पेमेंट्स होती हैं ज़्यादा ऑनलाइन ही आती हैं, जिससे कि हमारे पास घर में पैसे नहीं होते। लेकिन जैसे ही महीना शुरू हो, उसी समय जैसे ही हमारी कोई पेमेंट आए या सैलरी आए तो थोड़े से पैसे निकाल कर आपको ज़रूर घर लाने चाहिए। और कोई भी खर्चा करने से पहले दो जगह पे उन पैसों में से कुछ पैसे निकाल के रख देने चाहिए। जिस हिसाब से आपकी आमदन है, उस हिसाब से जैसे कहते हैं कि सैलरी का या कोई बिजनेस में प्रॉफिट है तो उसका दसवां हिस्सा निकाल कर दान के लिए रखना चाहिए। लेकिन आपको अगर लगता है कि ये रकम बहुत ज़्यादा है तो जितना भी आप ठीक समझें उचित समझें थोड़े थोड़े पैसे दो जगह निकाल कर रख दें। उनमें से एक हिस्सा तो मंदिर के लिए रख दें और एक हिस्सा किसी की मदद के लिए, जैसे किसी बच्चों को आपने कोई बिस्किट या टॉफ़ियाँ वगैरह गरीब बच्चों को देनी है या किसी बूढ़ी गरीब महिला की मदद करनी है, उस हिसाब से सोचकर थोड़े से पैसे हर महीने अलग रखा करें। और जब वो पैसे ज़्यादा हो जाएं तो उन पैसों से किसी की मदद कर दें या किसी गरीब कन्या की शादी में दे दें या किसी बूढ़ी महिला को कोई मेडिसिन वगैरह लेकर दे दें या जो भी कोई गरीब आदमी आपके पास आ, आता है कि मुझे मदद चाहिए तो आप उसे दे दें। और जो मंदिर के पैसे रखे हैं वो तो जैसे घर में ही मंदिर में देवताओं की तस्वीरों के वस्त्र वगैरह मूर्तियों के लेने हों तो वो ले सकते हैं या उन पैसों को ले जाकर किसी मंदिर की दान पेटी में या गुरुद्वारे की दान पेटी में डाल दें। क्योंकि ये पैसे या तो मंदिर के कार्य में खर्च होंगे या जो लंगर लगते हैं मंदिरों में वहाँ खर्च होंगे या गुरुद्वारे में जो लंगर लगते हैं उसमें खर्च होंगे। इन पैसों से भूखे व्यक्तियों के पेट ही भरेंगे। तो इससे जब हमारे को कोई फ़ायदा मिलेगा तो ये हमें अपने आप ही समझ आ जाएगा कि ये हमने वहाँ दान किया है, ये उसका फल है।
इस तरह से दो जगह पैसे रखने से हमारे आय में बढ़ोतरी होती है और फिर जो हमारी इनकम है वो दवाइयों में, कोर्ट कचहरी में नहीं लगती, वो अच्छे स्थान पर ही लगती है। इस तरह से अगर आप ये उपाय करके देखेंगे तो आप देखेंगे कि थोड़े से टाइम में ही आपकी आय में भी बढ़ोतरी हुई है और घर में बीमारियों पे जो पैसे लगते थे वो अब लगने कम हो गए हैं और हमारी घर की खुशियों में भी बढ़ोतरी हुई है। आशा है कि ये मेरा वीडियो आपके लिए लाभप्रद सिद्ध होगा। अगर थोड़ा सा भी आपको हेल्पफुल लगे तो इसे शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। जय माता दी।